चार्जेस हैं, चांसेस हैं कि इनकी जो है मंडे को बेल हो जाएगी?
99% का 100% चांस है, क्योंकि कोई डायरेक्ट एलिगेशन नहीं है, कोई ऐसा।
mufti salman azhari साहब की जो गिरफ्तारी हुई है, इससे हमें बड़ा खेद है, अफसोस।
और आज जब maulana salman azhari गिरफ्तार हुए तो उनको महसूस हुआ, उनको महसूस हुआ।
मगर कभी-कभी क्या है कि पुलिस किसी के इशारे पे मान लो या जो भी है, इनको मतलब मकसद क्या है कि जिस, जिसने भी कंप्लेन करी है उसका मकसद है इनको टॉर्चर करना।
ठीक है, ठीक। बिल्कुल।
अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मैं आपका दोस्त मोहम्मद Shane alam। उम्मीद है कि आप तमाम हज़रात खैर आफ़ियत से होंगे। आज 19 फरवरी का दिन है। जैसे कि आपको मालूम था कि 17 फरवरी को mufti salman azhari की जो रिहाई होने वाली थी, उन्हें मुंडा शाह जेल से जो छोड़ने वाले थे, उस दिन का कितनी बेसब्री से हमें इंतज़ार था, क्योंकि उस दिन हमने ये सोचा कि शेर हिंद, शेर अहले सुन्नत और नामूस रिसालत पे देने वाला शेर mufti salman azhari को रिहा कर दिया जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। इसलिए कि वहाँ की कोर्ट ने जो फैसला सुनाया, वहाँ मुंडा शाह से अहमदाबाद साबरमती जेल को भेज दिया गया। अब सुनने में आ रहा था कि mufti salman azhari को जो साबरमती जेल को भेज दिया गया है, आज 19 फरवरी को इंशाअल्लाह वहाँ से उन्हें रिहा कर दिया जाएगा। लेकिन आपको बता दूं, इसके बीच एक वकील साहब का जो उन्होंने स्पीच दी है वो सामने आई। उन्होंने कहा था कि mufti salman azhari ने जो शेर को पढ़ा था, अगर पुलिस वाले चाहते, जिन्होंने mufti salman azhari को मुंबई में आकर के अरेस्ट किया था, अगर वो चाहते तो mufti salman azhari को थाने में ला करके ही उन्हें वहाँ से रुखसत कर देते। वहाँ उनके ऊपर जो इतनी परेशानी आ रही है, ये परेशानी नहीं बनती। उन्होंने कहा कि इसीलिए हमें ये भी महसूस होता है जो mufti salman azhari के ऊपर इतनी परेशानी को दिया गया, जो पुलिस वालों ने mufti salman azhari को अपनी कस्टडी में लिया, इसके बीच कुछ न कुछ इस सियासत दाओं की सियासत है और पॉलिटिशियन की इसमें कुछ सियासत घुसी हुई है, इसलिए mufti salman azhari को पुलिस वालों ने अपनी कस्टडी में लिया, हिरासत में ले लिया। लेकिन आपको बता दूं, आप तमाम हज़रात, आज 19 फरवरी का दिन है और मेरी आपसे यही अपील है, यही मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि mufti salman azhari के लिए आज एक दुआए वजीफ़ा ज़रूर पढ़े। और इंशाअल्लाह मैं आपको आगे की वीडियो दिखाता हूँ किस तरीके से वकील साहब ने एक जो स्पीच दी थी उसमें क्या कहा था, आप वो भी सुनना। लेकिन वो दुआए वजीफ़ा हर कीमत पर पढ़ना इंशाअल्लाह, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला ने उसे कुरान शरीफ में नकल किया है।
और उसे अपने हबीब को वो लफ्ज़ सिखाए और इसलिए कि उसके हबीब जब मछली के पेट में थे तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन लफ्ज़ों को जो अपने हबीब को सिखाया, जो अल्लाह तबारक व तआला के हबीब ने उन लफ्ज़ को पढ़ा, उन अल्फाजों को अदा किया, तो अल्लाह ने मछली के पेट से उन्हें रिहाई अता कर दी। इंशाअल्लाह तबारक व तआला मुझे उम्मीद है अपने हबीब के सदक़े से अल्लाह तबारक व तआला mufti salman azhari को भी जल्द से जल्द रिहा कर देगा। आप तमाम हज़रात इस दुआए वजीफ़ा को ज़रूर पढ़ें, कम से कम 11 मरतबा हर शख्स ज़रूर पढ़ना है। वो दुआए वजीफ़ा सुन ले, वो क्या है? वो ये है ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानका इन्नी कुंतु मिनज़ ज़ालिमीन। हर एक शख्स से ये गुजारिश है कि हर एक शख्स जितने भी mufti salman azhari के चाहने वाले हैं, इस दुआए वजीफ़ा को कम अज़ कम 11 मरतबा पढ़ के अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हाथों को उठा करके दुआ ज़रूर मांगे। आइए मैं आपको वीडियो दिखाता हूँ कि वकील साहब ने क्या कहा।
जी।
मगर अभी एक में बेल ग्रांट नहीं हुई तो उनको साबरमती जेल में भेज दिया गया है जो अहमदाबाद में है।
जी।
मगर अच्छी बात यह है कि अभी पीसी रिमांड पे चल रहे थे मौलाना साहब।
ठीक है।
पीसी रिमांड इनका ग्रांट नहीं हुआ है, बढ़ाया नहीं गया है, पुलिस कस्टडी से हटा करके इनको जेसी में भेज दिया गया है, जो जुडिशल कस्टडी बोलते हैं, न्यायिक हिरासत में।
ठीक है।
वहाँ क्या है कि जेल में है, वहाँ कोई टॉर्चर नहीं, कोई कुछ नहीं इनका होगा।
ठीक है।
पीसी रिमांड पुलिस वालों में मांगते हैं, जैसे कोई सबूत इकट्ठा करना है या कुछ करना है, उसको बोलते हैं पीसी रिमांड।
ठीक है।
अब जज साहब ने पीसी रिमांड आगे नहीं बढ़ा करके इनको क्या है जुडिशल कस्टडी में भेज दिया है। अच्छा, इनके खिलाफ इस एफआईआर में दो सेक्शन है खाली, एक सौ तिरपन बी और पाँच सौ पाँच टू, फाइव जीरो फाइव टू। अब इसमें मैक्सिमम पनिशमेंट की बात करें तो इसमें मैक्सिमम पनिशमेंट थ्री इयर्स का है।
ठीक है।
अच्छा, अभी एक जजमेंट आया था Arnesh Kumar versus state of Bihar का, उसमें था कि अप टू सेवन इयर्स, यानी जिसमें सात साल की तक की सज़ा है उसको थाने से ही बेल आउट कर दिया जाए।
अच्छा।
तो अगर पुलिस चाहती तो उसका भी अर्नेश कुमार का जो जजमेंट है, उसकी गाइडलाइंस है, उसको फॉलो करके इनको बेल आउट कर सकते थे।
ठीक है, ठीक है।
मगर कभी-कभी क्या है कि पुलिस किसी के इशारे पे मान लो या जो भी है, इनको मतलब मकसद क्या है कि जिस, जिसने भी कंप्लेन करी है उसका मकसद है इनको टॉर्चर करना।
ठीक है, ठीक है। बिल्कुल सही।
जैसे हमारे वहाँ कहते हैं कानून क्या है, प्रोसेस is punishment, जो प्रक्रिया है यही पनिशमेंट है। आज यहाँ पेशी, कल वहाँ पेशी, कल वहाँ, परसों वहाँ, मतलब घूम घूम के कि आदमी। अच्छा, इन्होंने इनकी स्पीच मैंने सुनी, जब सुनने में आया कि हेट स्पीच में मौलाना साहब ने, तो मैंने कहा मैं भी देखता हूँ क्या हेट स्पीच है। तो उन्होंने उसमें वही बोला है कि अभी इनका कुत्तों का वक्त है, हमारा वक्त आएगा, तो स्पेसिफिक नाम किसी का नहीं लिया।
ठीक।
फिर इनका एक क्लेरिफिकेशन भी मैंने देखा था, कोई यूट्यूब पे डाला था कि भाई फ़लस्तीन का और इसराइल का जो युद्ध चल रहा है तो उसके रिगार्डिंग इन्होंने बोला कि भाई अभी कुत्तों का वक्त है और हमारा आएगा, हमारा दौर आएगा।
हम्म। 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 दौर आएगा। जी जी जी।
तो इसमें किसी का नाम नहीं लिया। इसमें अभी देखो एक राहत इंदौरी साहब के खिलाफ भी पहले ये मैटर चला था कि इन्होंने भड़काऊ भाषण दिया है कि सरकार चोर है, सरकार चोर है।
हम्म। चोर है।
तो उनके पास जब इन्वेस्टिगेशन के लिए लोग गए तो उन्होंने कहा भाई मैंने ये थोड़ी बोला कहाँ की सरकार चोर है, कहीं की भी हो सकती है भाई, ब्रिटेन की, अमेरिका की, कहीं किसी कंट्री का नाम नहीं लिया।
वो तो कहीं की भी हो सकती है।
तो उसमें एक मजाकिया तौर पे बोला कि जो बताया गया कि पुलिस वालों ने कहा कि हमें नहीं पता कहाँ की सरकार चोर है, तो उनका मैटर रफा दफा हो गया। वैसी इसमें है कि किसी का नाम नहीं लिया गया है भाई। और बाकी रही उसकी दो, इसी इनका जो केस स्ट्रोंग था इसीलिए जाते ही दो केसों में बेल ग्रांट हो गई है और कल संडे है, पूरी उम्मीद है कि मंडे में इनकी बेल वहाँ से भी ग्रांट हो जाएगी।
हम्म। जी। हम्म। इसमें हज़रत कितने परसेंट चार्जेस हैं, चांसेस हैं कि इनकी जो है मंडे को बेल हो जाएगी?
99% का 100% चांस है, क्योंकि कोई डायरेक्ट एलिगेशन नहीं है, कोई ऐसा ऑफेंस नहीं है, बस ये है कि बढ़ा चढ़ा करके पेश किया गया है।
हम्म। ठीक है, ठीक है।
100% बेल बेल हो जाए।